हेलो दोस्तों क्या आप भी परसानों अपने इंटरंडिक की स्पीड को ले करके क्या आपके मुबाईल में भी इंटरणेट की श्पीड सुलो है तो दोस्तों याश का वीडियो आपके लिए बहुत ही उप्योंगी साबित हो सकता है है और अप्रम्टत हम इसा है इंटरनेट की swiftly बहुत ही श्लो हो जाती है तो हम परसाम रहते हैं वैसे अगर हम कुछ ऐसे मोबाइल में कुछ ऐसे शेटिंग सो थे हैं जिनकी वजह से हमारा इंटरनेट की स्पीट बहुत स्लो होई रहति और हम परसान रहते हैं तो आज मैं जो त्रीक बताऊंगा दोस्तों वह बहुत ही यूनिक ट्रीक है और हंडेट परसेंट आजमाया हुआ ट्रीक है मैं भी ऐसे ही परिसान था बिल्कुल रॉकेट के जैसा अपने थमनेल में देखा है उस तरह की स्पीड आपको मिलेगी इसमें तो फ्रेंट चल दिया जानते हैं वह सेटिंग कौन सी है और फ्रेंट आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल पर नए हो और वीडियो आपके अगर समझ में आए तो चैनल क हम चलते हैं अब वह सेटिंग कौन सी है तीन सबसे पहले हमें आना है अपने मुबाइल के सेटिंग में फ्रेंट से यह हम अपने सेटिंग में आते हैं और सेटिंग में आने के बाद फ्रेंट से यह हम सेटिंग में आगे फ्रेंट तो सबसे पहला सेटिंग क्या है इसमें सबसे पहला setting हमें यह करना है कि हमें अपने mobile network पे आना है mobile network पे आने के बाद इसमें हमें क्या करना है सबसे पहले हमें देखना क्या है इसमें की इसमें जो है हमारा जिस number का जिस sim का हमें internet की speed बढ़ानी है वो किसमें लगी है अगर दो में होगा तो यह formula काम नहीं आएगा SIM 1 में लगा होना चाहिए हमेशा इसका एक ही condition है SIM 1 में लगा होना चाहिए तो better speed आपको मिल सकती है तो हमने पहले से ही SIM को SIM 1 में लगा रखा है मैंने GEO का SIM यूज किया है इसमें और मैंने इसको एक number SIM में लगा रखा है तो हमें क्या करना है SIM 1 पर क्लिक करना है SIM 1 पर क्लिक करने के बाद हमें सबसे पहला setting यह करना है कि आप देख सकते हैं यह उपर से नीचे हलाकि अलग-अलग phone में यह setting अलग-अलग जगहों पर मिलती है आप ढूंड लेना कि कहाँ पर है वह setting तो फ्रेंट्स preferred network type में हमें क्लिक करना है हमने इस पर क्लिक कर दिया क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो 4G, 3G, 2G auto इसमें हमें auto रखना है ना कि यह 3G, 2G और 2G only इन दोनों में से कोई नहीं रखना है आटो पर रखना है कि जहां भी जो network पकड़ेगा तो उस हिसाब से वो अपना catch कर लेगा तो friends हमें सबसे पहले यह 4G, 3G और 2G आटो पर रखना है इन दोनों पर नहीं रखना है पहली setting यह हो गई और दूसरी setting दूसरी setting में friends हमें क्या करना है कि access point name जिसको हम लोग APN बोलते हैं access point name यह आप देख सकते हैं थोड़ा और पास कर देता हूँ यह access point name आप देख सकते हैं यह access point name पर हमें click करना है click करने के बाद friends देख सकते हैं आप यह भी अलग-अलग mobile में अलग-अलग फोन में अलग-अलग तरीकों से आता है तो हमें ढूंड लेना है कि वो setting कहां पर हमें जो है idea mms पर हमें click करना है click करने के बाद इसमें देख सकते हैं आप इस तरह का कुछ स्क्रीन पर आएगा और हमें इसे scroll करते हुए नीचे जाना है स्क्रोल करते हुए नीचे जाना हमें इसमें ढूंडना है कि barrier barrier कहां यह देख सकते हैं आप यह barrier लिखा हुआ है यह barrier पर हमें click कर देना है barrier पर click करने के बाद हमें देखना है इसमें यह देखिए not specified जो लिखा हुआ है इसमें ना रखके हमें जो है इस पर हमें इस मार्क पर क्लिक कर देना है, राइट के मार्क पर हमें क्लिक कर देना है, यह हमने क्लिक कर दिया, उसके बाद friends, तीसरी सेटिंग, तीसरी सेटिंग क्या है, वो मैं आपको बता रहा हूँ, तीसरी सेटिंग देखिए, दो तरह से होता है, कुछ-कुछ करना है इसमें आपको डायल करना इस्टार हैसी इस्टार हैस four six तरीशन पर किलिक करना है तो दोस्तों समेन में सबने सिष्टम नहीं होता कुछ कुछ मोबाइल में यह नहीं होता तो उसके लिए हमें क्या करना है हमें अपने प्लेस्टोर पर जाने के बाद फ्रेंट से खलते हैं चली मैं चलता हूं प्लेस्टोर पर जाने के बाद हमें एक अप्लिकेशन डाउनलोड करना होगा और उस अप्लिकेशन का नाम है कि फोर्स एल्टी ओनली यह बहुत ही छोटा सा अप्लिकेशन है दोस्तों के वल लगभग सारे पांच लगवी 5.6 इसको आपको इंस्टाल कर लेना है इस तरह करने के बाद चलिये इंस्टाल हो रहा है तब तक मैं रुप जाता हूं यह डाउनलोड हो गया है और डाउनलोड होने के बाद हम यहां से इसको open करते हैं फ्रेंड open करने के बाद यह देखिए कुछ परमिशन वगएरा माँएगा यहां से next कर दिये next कर दिया यहां से next यहां से आप देख सकते हैं except usage policy and get started हमने इस पर get started कर दिया इसमें friends हमें यह देख सकते हैं जो सबसे पहले नंबर का जो इसमें system है जो option है सबसे पहले नंबर पर method 1 android below 11 तो हमें सबसे पहले इसी पर click करना है इस पर हम जैसे click करेंगे click करने के बात देखते हैं क्या खुलता है यह क्लिक नहीं हो रहा है चलिए हम method 2 करते हैं देखिए यह method 2 पर जैसे हमने किया same वही setting खुल गई जो पहले हमने दिखाया था जो कुछ डालर पर हमने कुछ संख्या टाइप करके दिखाया था setting वह सारी setting same वही setting यह खुल गई है ठीक है अब इसके हम बाद हमें क्या करना है चलिए से मही setting है तो हम यहां से न जा करके हम फिर से एक इसमें क्या setting करना है हमें चलिए हम देखते हैं इसमें सबसे पहले उपर phone information पर क्लिक करना है phone information पर क्लिक करने के बाद friends यहां phone 0 लिखा हुआ है उपर phone 0 आप देख सकते हैं इसमें च्रूहरा सीमोन में लगा हुआ है नीचे हमें दिखेगा यह समसी यहां पर जब हम कुछ नहीं लिखा हो है अभी जब हम इसको रिफ्रेस करेंगे तो इसमें कुछ संख्या आजाएगा हो सकता है यहां से हमने इसको अपडेट कर दिया ठीक है अपडेट करने के बाद फिर अपने इंटरनेट की स्पीड चेक करनी है आप यकीन नहीं करोगे बहुत ही जबरदस फर्मूला है सबसे हटके है ऐसे तो यूट्यूब पर बहुत वीडियो बने है लेकिन यह फर्मूला आप एक पर लगा के देखो एक्दम गारेंटी देता हूं कि 100% नहीं 101% यह काम आएगा आपके नेटवर्क की स्पीड इंटरनेट की स्पीड बढ़ जाएगी तो फ्रेंड्स आज के बस इतना ही थाइंक्यू दोस्तों